आज के वीडियो में हम देखेंगे Zoho Books में जर्नल एंट्री कैसे पास करते हैं। जर्नल एंट्री अकाउंटेंट्स का सबसे फेवरेट और फास्टेस्ट तरीका है किसी अकाउंट को सेटल करने या क्लोज करने के लिए। पर क्या वो करेक्ट तरीका है? आप टैली में F7 दबाए, डेबिट और क्रेडिट लेजर फ़ीड करें, एंट्री तो पास कर लेते हो, पर क्या आप मैनेजमेंट को रिपोर्ट्स निकाल के दे पाते हो? ज़ोहो आपको ये शॉर्टकट लेने से रोकता है और आपको करेक्ट तरीके से accounting करने पर मजबूर करता है। ज़ोहो में जर्नल एंट्री के लिए एक रूल है, अगर आप जो जर्नल एंट्री पास करना चाहते हो उसमें बैंक, कैश, कस्टमर या वेंडर, मैं रिपीट करता हूँ, बैंक अकाउंट, कैश अकाउंट, कोई भी कस्टमर का अकाउंट या कोई भी वेंडर का अकाउंट है, ये चार टाइप के अगर लेजर है तो आप जर्नल एंट्री पास नहीं कर सकते हो। आप जर्नल एंट्री ज़ोहो में तभी पास कर सकते हो अगर आपके जर्नल एंट्री में ये चार टाइप के अकाउंट नहीं है। अब हम देखेंगे यदि आपने अकाउंट में, यदि अपने जर्नल एंट्री में ये चार टाइप के अकाउंट्स नहीं है तो उसे कैसे पास करते हैं। जर्नल एंट्री पास करने के लिए हमें जाना है अकाउंटेंट टैब में लेफ्ट साइड पे और उसमें जाना है Manual Journal में। Manual Journal में ऐड न्यू जर्नल सेलेक्ट करना है। ऊपर आप सिलेक्ट करेंगे डेट, हमने मल्टी ब्रांच एक्टिवेट किया है इसलिए यहाँ पे ब्रांच दिख रहा है। अगर आपके इसमें नहीं दिख रहा हो तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे डेट सिलेक्ट कर लोगे। मान लो मैंने डेट डाल दी है एक first of January. Notes, notes यानी अपना नरेशन का फील्ड, जो आप जर्नल एंट्री पास करते हो उसमें जो नरेशन लिखते हो वो यहाँ पे आप लिखोगे। मैंडेटरी फील्ड है, कोई नरेशन के बिना जर्नल एंट्री पास नहीं होगी। जर्नल एंट्री टाइप ये दो मिनट में बताता हूँ। करेंसी, मल्टी करेंसी अगर आप जर्नल एंट्री पास करना चाहे तो कर सकते हो। मल्टी करेंसी यानी पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन कोई एक अलग करेंसी में पास करना चाहे तो कर पाओगे। डेबिट अकाउंट, मान लो मैं सैलरी की एंट्री पास कर रहा हूँ तो salaries wages debit fifty thousand example के तौर पे। क्रेडिट होगा मेरा पीटी पेएबल, तो I have payroll tax payable account है। ये सारे लेजर्स मैं क्रिएट कर चुका हूँ। अगर आपके ज़ोहो में ये लेजर नहीं दिख रहे तो कोई बात नहीं, क्योंकि हमारा ज़ोहो पेरोल के साथ लिंक किया हुआ है इसलिए ये लेजर्स दिख रहे हैं, वरना आप लेजर्स क्रिएट भी कर सकते हो। और जो नेट अमाउंट है वो मैं वो उस एम्प्लॉय को पे कर लूँगा फोर्टी नाइन एट हंड्रेड। तो इस तरीके से मैं जर्नल एंट्री पास कर सकता हूँ। अब देखिए मेरे जर्नल एंट्री में ना कि बैंक अकाउंट है, ना कि कैश अकाउंट है, डेटर्स नहीं है, क्रेडिटर्स नहीं है, तो ये एंट्री मेरी पास हो जाएगी। सबसे बेस्ट तरीका ज़ोहो में कि आप यहाँ पे अटैच कर सकते हो, तो आपकी जो वर्किंग रहेगी वो कोई भी वर्किंग जर्नल एंट्री की वो आप इसमें अटैच कर लो। मान लो आप डेप्रिसिएशन की एंट्री पास कर रहे हो, डेप्रिसिएशन का वर्किंग यहाँ पे अटैच कर लिया। आप सैलरी पेएबल की एंट्री पास कर रहे हो बल्क में, यानी सारे एम्प्लॉयज के साथ में एंट्री पास कर रहे हो, तो यहाँ पे मान लो पचास हज़ार की जगह पे आपने पाँच लाख कर दिया, सारे एम्प्लॉयज के साथ में पास कर ली। दो हज़ार की जगह पे वन थाउजेंड टू हंड्रेड कर लिया, सब लोग का मिला के पीटी इतना होता है, और नेट अमाउंट जो आता है यहाँ पे वो आपने यहाँ पे फीड कर दिया।
अपने केस में है four ninety eight eight hundred. अब इसका ब्रेकअप जो है वो आप यहाँ पे अटैच करके रख सकते हो आपकी एक्सेल की वर्किंग फाइल, और इसे आपने सेव एंड पब्लिश करना है। यदि आप सेव एंड ड्राफ्ट करते हो, जब तक वो पब्लिश नहीं करती, ड्राफ्ट वाली एंट्रीज कोई भी जर्नल एंट्री, कोई भी अकाउंट को हिट नहीं करेगी। आप जो अगर अकाउंट खोल के देखोगे तो ये एंट्री आपको वहाँ पे नहीं दिखेगी। तो इसे आपको करना है पब्लिश, और जैसे आपने पब्लिश कर दिया आपकी जर्नल एंट्री पास हो गई। अब मान लो आपको अगर कोई एंट्री पास करनी है, कोई आपके वेंडर है या क्रेडिटर है जिसके अंदर दो रुपया तीन रुपया बैलेंस दिख रहा है, अब उसको आपको राइट ऑफ करना है, तो आप नॉर्मली क्या करते हो, जर्नल एंट्री पास कर लेते हो। यहाँ पे लिख दो कि आप राइट ऑफ, नरेशन आप डिटेल में लिख सकते हो। यहाँ पे आपने सिलेक्ट करना है अकाउंट्स पेएबल। अब जैसे अकाउंट्स पेएबल पे सिलेक्ट कर लिया, अब मेरी घंटी बज गई कि मैं वो चार लेजर में से एक लेजर है ये, ये एंट्री पास ही नहीं होगी। अगर मैं चाहूँ तो भी ये एंट्री पास नहीं होगी। मैं दिखा देता हूँ आपको, एक रुपया और अदर एक्सपेंस, मान लो मुझे राइट बैक करना है एक रुपया अकाउंट्स पेएबल के लेजर में से, और जैसे ही मैं इसको सेव एंड पब्लिश करता हूँ यहाँ पे ऊपर बैनर आ जाता है कि account receivable account payable can not be associated, and same is the rule कि आप बैंक और कैश अकाउंट भी यहाँ पे एसोसिएट नहीं कर पाओगे। ठीक है, journal entry type cash base, यानी अगर आप कैश बेस accounting कर रहे हो तो इसमें ये फायदे, इसमें ये ऑप्शन यूज़ करना है cash base journal entry. Normally सब लोग का अकाउंट अक्रूअल बेसिस ही है, तो इस ये ऑप्शन आपके काम का है नहीं। ठीक है, तो याद रखना चार अकाउंट, चार अकाउंट छोड़ के कोई भी अगर अकाउंट की एंट्री पास करनी है तो आप जर्नल एंट्री यूज़ कर सकते हो। बैंक, कैश, डेटर्स और क्रेडिटर्स, ये चार को छोड़ के आप जर्नल एंट्री यूज़ कर सकते हो। Thank you very much.